ssc ने कांस्टेबल की वैकेंसीज का नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया है। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं ZERO PERIOD। आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ssc के उस नोटिफिकेशन की जिसके पिछले दो दिनों से काफ़ी चर्चा है। पूरे यूट्यूब कम्युनिटी में ये नोटिफिकेशन घूम रहा है, तो मुझे लगा मैं भी ये नोटिफिकेशन आपके लिए शेयर कर दूँ ताकि आप भी समझ पाएँ कि कुल मिलाकर के इस नोटिफिकेशन में क्या है। ये नोटिफिकेशन दरअसल हर साल आता है ssc की तरफ से, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से। अभी जो नोटिफिकेशन आया है उसमें नंबर ऑफ पोस्ट भी काफ़ी अच्छे हैं। Constables GD in central arm forces, जिसमें CAPF है, SSF है, राइफलमैन है, असम राइफल्स है और नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो है। इन सब में <clears throat> कॉन्स्टेबल्स की जो भर्ती होती है जनरल ड्यूटी, उसमें लगभग लगभग पच्चीस हज़ार की वैकेंसी आई है, चौबीस हज़ार समथिंग है। तो और इसमें योग्यता भी केवल दसवीं पास मांगी जाती है, इसलिए इसमें काफ़ी लोगों के अपीयर होने के चांसेस होते हैं। ऑल ओवर इंडिया से, अ, युवा इसमें अपीयर होते हैं। इसकी जो मुख्य बातें हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर दूं। Date of submission of online application 27 से स्टार्ट हो गया, ये 30/11 तक चलेगा, मतलब 30 नवंबर तक इसकी लास्ट डेट है। Last date and time for receipt on online application ये 30/11/2022 23 बजे तक के, मतलब कि रात के ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक आप इसको ट्राई कर सकते हैं। मैं आपको सलाह दूंगा थोड़ा पहले ही आप ये काम कर लें। Last date and time for generation of offline challan, इसका डेट भी वही है सेम। और last date and time of making online fee payment, fee payment करने के लिए आपको 1 तारीख तक का दिया, समय दिया, 1/12 यानी 1 दिसंबर। बट मेरी सलाह हमेशा यही होगी कि आप कम से कम 2 से 3 दिन पहले ये सारा काम कर लें, क्योंकि समय आपके पास पूरा है। Last date for payment through challan during working hours or bank 1/12। Schedule of computer based examination January 2023। तो ये एग्ज़ाम होने हैं जनवरी में, ऐसा इन्होंने एक टेंटेटिव शेड्यूल बताया है। और चूंकि ये सीबीटी होता है, इसका जो एग्ज़ाम होगा पहला चरण जो होगा जिसको आप कह सकते हैं रिटन टेस्ट, वो सीबीटी होगा। तो सीबीटी जो है वो जनवरी में पॉसिबल है। क्या-क्या स्टेज होंगे वो सारी चीज़ें इस नोटिफिकेशन में है। ये नोटिफिकेशन मैं अपने Telegram चैनल पर डाल दूंगा, आप चाहें तो वहाँ से पूरा डाउनलोड करके देख सकते हैं। काफ़ी बड़ा नोटिफिकेशन है, लगभग, अ, 40-50 पेज का एक नोटिफिकेशन है ये। मैं इस वीडियो में आपसे केवल मुख्य बातें ही शेयर कर रहा हूँ, आप बाकी सारी चीज़ें, सारा डिटेल्स जो है वो इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके देख सकते हैं। 55 पेजेस का नोटिफिकेशन है, इसमें सारी वो चीज़ें हैं, एज लिमिट के लिए लेकर के, सिलेबस का मामला लेकर के, कैसे आप फॉर्म भरना है। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका पे लेवल। पे लेवल 1 का है 18,000 to 56,900 for the post of, uh, NCB and pay level three, ये दो दो अलग अलग पे लेवल की बात करता है। चौबीस हज़ार दो सौ पाँच ये नंबर ऑफ वैकेंसीज है, जिसमें BSF है, CISF है, CRPF है, SSB, IDPF है, ITBP है, AR है और SSF है। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, सीमा सुरक्षा बल भी इसमें शामिल है, असम राइफल्स भी है। ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड करके कुल मिलाकर के चौबीस हज़ार दो सौ पाँच वैकेंसीज बनती हैं। और इसमें NCB को भी अगर मैं ऐड कर दूं जिसके एक सौ चौंसठ वैकेंसी आती हैं तो चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर हो जाती हैं। तो कुल मिलाकर के चौबीस हज़ार चार सौ के आसपास वैकेंसीज हैं। और इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो वो भी मैं आपको बताऊंगा, मगर उसके पहले एज लिमिट की बात कर दूं, अट्ठारह से तेईस साल आपकी उम्र जो है अट्ठारह से तेईस साल के बीच की होनी चाहिए। Candidate should not have been born earlier than two one ninety seven, उन्नीस सौ संतानवे से पहले के जो लोग होंगे वो इसमें अपीयर नहीं हो सकेंगे, ऐसा वो कहते हैं। ये पूरा एक डिटेल स्ट्रक्चर इन्होंने दिया है एज रिलैक्सेशन का। आप, मैं आपको सलाह दूंगा, आप अगर इसका कोई बेनिफिट लेना चाह रहे हैं तो इसे डाउनलोड कर लें, प्रॉपर स्टडी कर लें। काफ़ी लंबा ये इसका नोटिफिकेशन है, स्पेशली एज रिलैक्सेशन के मामले में। ये इसके अलग से सब क्लासेस हैं, एक सर्विसमैन में क्या होगा, किसमें क्या होगा, अलग अलग 5.6, 5.6, 2, 3, 4 अलग अलग क्लास है, तो मैं इस पर ज़्यादा नहीं जा रहा हूँ। ये सब पूरा डिटेलिंग है, कैसे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको उस पर लगने हैं, कैसे कैसे आप क्लेम कर सकते हैं एज रिलैक्सेशन को, ये सारी चीज़ें हैं। अब मुख्य मुद्दे पे आता हूँ जो पॉइंट सेवन में है, वो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बहुत क्लियर है। एक जनवरी 2023 को आपके पास टेंथ क्लास का जो मार्कशीट है वो हो जाना चाहिए। मतलब एक जनवरी 2023 की डेट पे आप दसवीं कक्षा पास हो, इस बात का प्रॉपर डॉक्यूमेंट आपके पास हो from a recognise board or university. Candidate who have not acquired the essential qualification as on the stipulated date will not be eligible. मतलब एक तारीख तक अगर आपके पास नहीं है, आप अभी अपीयर हो रहे हैं, मार्च में आपकी परीक्षा होनी है, अप्रैल में आपका रिजल्ट आना है, तो फिर आप एलिजिबल नहीं है। मतलब जो बच्चे इस साल टेंथ क्लास में बैठ रहे हैं एग्जाम में, वो इसके लिए अपीयर नहीं हो सकेंगे, ये बात को क्लियर कर दिया है। आगे चलते हैं। इसमें एक चीज़ और है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। इसमें एनसीसी वाले बच्चों के लिए भी बेनिफिट है, फाइव परसेंट, थ्री परसेंट और टू परसेंट का अलग अलग इसमें छूट मिल रहा है मैक्सिमम मार्क्स में। तो ये सारी चीज़ें इसमें है, आप जब डिटेल में स्टडी करेंगे तो आपको बातें समझ में आ जाएंगी। How to apply के लिए आपको application must be submitted in online mode at the official website of the commission. Commission की जो ऑफिशियल वेबसाइट है S S C dot N I C dot in, इस पे जाकर के आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। मैंने बताया सत्ताईस तारीख से इसका ऑनलाइन प्रोसेस स्टार्ट हो गया है और ये चलेगा नवंबर महीने के आखिरी तक, तेईस नवंबर तक के।
तो आप इस बीच में ये सारा काम कर रहे हैं इस वेबसाइट में जा करके। इसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो मैं आपको बता देता हूँ। एक जेपीजी फॉर्मेट में आपका 20 केबी से 50 केबी के बीच का पासपोर्ट साइज फ़ोटो स्कैन करके रख लें आप। और उसके अलावा <clears throat> जो भी स्पेसिफिकेशन वो बताएगा फोटोग्राफ का, वो सारा कुछ कर लें, without cap, without spectacles, front view, ये सारी चीज़ें आप उसमें फॉलो करें, क्योंकि ये बहुत स्ट्रिक्ट आपको देखा जाता है इन सब मामलों में। अब इसके बाद मैं एक चीज़ और आपसे साथ डिस्कस कर लूँ, वो है फ़ीस का। हंड्रेड रुपीज़ मात्र इसकी फ़ीस होती है, फ़ीस पेएबल हंड्रेड रुपीज़। और एक सिलेबस वाला पार्ट और रह जाता है, उसको मैं थोड़ा सा और आपके साथ शेयर करूँ, उसके बाद इस वीडियो को हम ख़त्म करेंगे। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशंस के बारे में अलग-अलग इसने बता दिया है, आप चाहें तो वो लिस्ट पूरा देख लें, लिस्ट में आपको मिल जाएगा कि कहाँ कहाँ क्या क्या सेंटर है। एक मध्य प्रदेश सब रीजन में छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश है, तो उसमें कहाँ कहाँ आएगा उसकी एक लिस्ट है। नॉर्थ ईस्ट रीजन में एन ई आर में अरुणाचल, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड है, उसकी भी लिस्ट है। तो सारे अपने सेंटर्स की लिस्ट आप उसके थ्रू जा कर के स्टडी कर सकते हैं, देख सकते हैं कहाँ पर आपको नियरेस्ट सेंटर मिल जाएगा। ये मेरा नेक्स्ट और सबसे ज़्यादा मोस्ट अवेटेड पार्ट था इस नोटिफिकेशन का। कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम सबसे पहले ये जो होना है वो है सीबीटी। सीबीटी इस बार का जो इनका है इसमें काफ़ी चेंजेस है पिछले बार जो होते थे, जो जहाँ तक मेरी जानकारी है ये सारे पार्ट्स के 25-25 क्वेश्चंस हुआ करते थे, अब 20-20 क्वेश्चन कर दिया है, टाइम भी कम कर दिया, 60 मिनट्स ओनली दे रहा है इस बार। पहले मुझे जहाँ तक याद आ रहा है ये डेढ़ घंटे यानी 90 मिनट्स या 75 मिनट्स कुछ का शेड्यूल हुआ करता था, एग्जैक्ट मुझे ठीक से <clears throat> याद नहीं आ रहा है, लेकिन ये तो तय है कि टाइम कम हुआ है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी कम हुए हैं, लेकिन क्वेश्चन के वेटेज बढ़े हैं। एक क्वेश्चन दो नंबर का हो रहा है, बीस क्वेश्चन है और चालीस नंबर मिल रहा है। और पार्ट क्या क्या है, चार पार्ट है आपके, जीके है, जीके मीन्स जनरल इंटेलिजेंस है एंड रीजनिंग, तो इसको आप मेंटल एबिलिटी समझे। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में आपको ट्वेंटी क्वेश्चंस मिलेंगे, फोर्टी मार्क्स इसके लिए आप मिल, आपको निकाल सकते हैं आप। जीके अलग है, जीके एंड जीए ऐसा पार्ट कर दिया उसने, तो जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस का बीस क्वेश्चन होगा, चालीस नंबर इसमें आपको मिल सकते हैं। और एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स का सिलेबस जो है वो आप इसमें बताया होगा, आगे आप उसको देख सकते हैं क्या क्या पार्ट आपको कवर अप करना है। ट्वेंटी क्वेश्चन इसमें भी होंगे और फोर्टी मार्क्स इसमें भी आप गेन कर सकते हैं। इंग्लिश ऑब्लिक हिंदी, तो ये एक अच्छा बेनिफिट हो जाता है उस बेल्ट के लिए जहाँ पर कि इंग्लिश थोड़ी कमज़ोर है अपेक्षाकृत बच्चों की और वो हिंदी में ज़्यादा सहज है, तो उनके लिए एक सुविधा है कि वो इंग्लिश या हिंदी में से कोई एक लैंग्वेज ऑप्ट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप दोनों में जाएं, आपको दोनों में से किसी एक लैंग्वेज को ऑप्ट करना पड़ेगा, चूज़ करना पड़ेगा। अगर आप इंग्लिश चूज़ करते हैं तो आपको फिर पेपर जो है वो इंग्लिश का देना पड़ेगा, अगर आप हिंदी चूज़ करते हैं तो आपको हिंदी का देना पड़ेगा, लेकिन दोनों में ही बीस क्वेश्चन होंगे और चालीस मार्क्स आएंगे।
तो इस तरह से 40 के चार पेपर मान लें, फोर्टी इंटू फोर तो 160 मार्क्स का टोटल पेपर हो जाता है और इसके लिए एक घंटे का समय मिलेगा आपको। अब सबसे इंपॉर्टेंट इसमें क्या हो जाता है, जब आप इस तरह के एग्जाम में अपेयर होते हैं तो माइनस मार्किंग का क्या सीन है। माइनस मार्किंग के बारे में कहता है there will be negative marking of point five marks for each wrong answer. आधा नंबर कटना है हर गलत उत्तर पे, हर गलत उत्तर पे आधा नंबर कटना है, ये बात वो कह रहा है। मतलब अगर आपने एक बार एक क्वेश्चन पे दो नंबर है तो आपने अगर चार क्वेश्चन गलत कर दिए तो आधा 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 एक सही क्वेश्चन आपका जाते रहेगा। तो इस बात को ध्यान रखें, निगेटिव मार्किंग को पॉइंट फाइव का इस पर निगेटिव मार्किंग है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो है will be inform to student the candidate only through the website. अलग से आपके पास कोई नोटिफिकेशन नहीं जाएगा, आपको वेबसाइट के साथ अपडेट रहना पड़ेगा। आगे चलें, इसमें एक चीज़ और मैं चाह रहा था आपके साथ बात कर लूँ सिलेबस का। सिलेबस है general intelligence and reasoning का कि analytical aptitude and ability to observe and distinguish patterns with the tested through questions principally of non-verbal type. This compound, this component may include questions of on analogies, similarities, different spatial visualization, spatial orientation, visual memory. तो इस तरह का जो आम तौर पे रीजनिंग के टेस्ट होते हैं वही है, क्लासिफिकेशन है, ऑड वन आउट है, रीजनिंग है। इसके अलावा सेकंड पार्ट अलग है जिसको आप जनरल नॉलेज या जनरल अवेयरनेस के नाम पे जानेंगे, वो है questions in the component will be aimed at testing the candidates general awareness of the environmental. Questions will be also be designed to test knowledge of current event, such, <clears throat> such matters of everyday observation and experience in the scientific aspects as may be expected of any educated person. Science, EVS, <clears throat> environmental और आपका करंट अफेयर्स मेन कंपोनेंट ये बता रहा है। The test will also include questions relating to India and its neighbouring countries. मतलब आपको करंट अफेयर्स के साथ में इंटरनेशनल रिलेशंस को भी थोड़ा सा देखना पड़ेगा इस हिसाब से। Geography, economics, general polity, <coughs> Indian constitution, scientific research, etcetera etcetera. Elementary mathematics का सिंपल सा एक सिलेबस है। इसमें आपको नंबर सिस्टम है, होल नंबर है, डेसिमल है, फ्रैक्शन है, relationship between numbers, fundamental arithmetic operations, percentage, ratio proportion, average, interest, profit loss, discount, mensuration, time and distance, ratio proportion, time and work, ये सारी चीज़ है। टाइम एंड रेशियो भी है। ये बे, बेसिक टेंथ तक का जो मैथ्स है आप ये समझिए कि उतना काम वो आपसे कराना चाह रहा है। इंग्लिश और हिंदी में पता है कि candidates ability to understand basic English Hindi in the in his basic comprehension would be tested. तो कुल मिलाकर के ये आपका पहला चरण होगा जिसमें आपको सीबीटी से गुजरना पड़ेगा। उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा, फिजिकल <coughs> सॉरी फिजिकल टेस्ट के बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा।
तो फिजिकल टेस्ट में जो रिक्वायरमेंट होगी आप और डाउनलोड करके ठीक से समझ लें। अगर आप उसको फुलफिल कर रहे हैं तभी आप ये फॉर्म भरें, अन्यथा आगे जा कर के आपको फिर ये दिक्कत आएगी कि वो अगर आपने इसमें कर लिया है क्वालिफाई और फिजिकल में आप डिस्क्वालीफाई हो गए तो दिक्कत हो जाएगी, आपको सारा किया धरा कोई मतलब नहीं रह जाएगा। तो पूरी तरह से इसको नोटिफिकेशन को पढ़ लें, 55 पेजेस का नोटिफिकेशन है। मेरी सलाह है इसको डाउनलोड कर लें और आप अच्छे से पढ़ लें। तो दोस्तों ये थी जानकारी ssc के नोटिफिकेशन की, जिसमें उन्होंने जीडी के लिए रिलीज़ किया है, 25,000 के करीब पोस्ट है। तो आपको शुभकामनाओं के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पर विराम दे रहा हूँ। आगे आने वाले वीडियोज़ में आपसे फिर बात करूँगा, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। आप अपना ख्याल रखें, साथ में उनका ख्याल रखें जो आपका ख्याल रखते हैं। धन्यवाद।